दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप अपने WhatsApp group को हमेशा के लिए कैसे डिलीट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं Technical abhiyendra। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम लोग अपना WhatsApp group क्रिएट तो कर लेते हैं, लेकिन बाद में कुछ पर्सनल रीजन या अन्य कोई इशूज की वजह से हमें अपना WhatsApp group delete करना पड़ता है। तो आप लोग वीडियो के हर स्टेप को ध्यान से देखना। तो सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। जब आप इसे ओपन करेंगे तो आप जिस ग्रुप को डिलीट करना चाहते हैं सिंपली आपको इस पर टैप कर देना है इस तरीके से। इसके बाद में आपको राइट साइड में सबसे टॉप पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलता है ग्रुप इन्फो का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। दोस्तों, यहाँ पर आपके ग्रुप में जो भी मेंबर ऐड होंगे वो शो हो जाएंगे। तो अगर आप अपने WhatsApp group को डिलीट करना चाहते हो तो सबसे पहले आपने जिनको भी एडमिन बनाया था उन्हें यहाँ से रिमूव कर दीजिए। रिमूव करने के लिए आपको सिंपली उस पर्सन के ऊपर टैप करना होगा इस तरीके से। यहाँ पे आपको रिमूव का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको रिमूव कर देना है। इसके बाद में आपके ग्रुप में जो भी मेंबर ऐड हैं उन्हें भी आपको रिमूव करना होगा। तो आपको इस पर क्लिक करना और यहाँ पे रिमूव पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे ओके कर देना है, तो आपका ये रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने केवल एक ही मेंबर ऐड कर रखा था तो उसे रिमूव कर दिया है। यहाँ पर मैंने एडमिन खुद को ही बना रखा है। इसके बाद में देखिए एक ऑप्शन मिलता है इनवाइट लिंक का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट लिंक का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको रीसेट लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक मैसेज शो हो रहा है, the previous invite link has been reset and a new invite link has been created. तो यहाँ पर हमारी जो पुरानी इनवाइट लिंक थी वो रीसेट कर दी गई है और यहाँ पर एक न्यू लिंक जनरेट कर दी गई है। तो यहाँ पर अभी हम ओके कर देते हैं। दोस्तों, होता क्या है कि जो हमारी पुरानी इनवाइट लिंक होती है वो जिसके पास भी होती है वो उस लिंक से ज्वाइन कर सकता है WhatsApp group को, लेकिन हम अपना WhatsApp group delete करना चाहते हैं हमेशा के लिए, तो एक न्यू लिंक जनरेट हो गई है। जब तक हम इसे किसी के पास शेयर नहीं करेंगे तब तक कोई भी बंदा हमारे WhatsApp group को ज्वाइन नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो WhatsApp group होता है उसे सीधे-सीधे आप डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ से अब हम वापस आते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आप देखिए एक ऑप्शन मिलता है एग्जिट ग्रुप का, आपको एग्जिट ग्रुप पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एग्जिट करना है। जैसे ही आप एग्जिट करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए डिलीट ग्रुप का ऑप्शन मिलता है, आपको डिलीट ग्रुप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका जो ग्रुप है वो डिलीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने WhatsApp group को हमेशा के लिए डिलीट कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके मन में इस वीडियो से संबंधित कोई क्वेरी या कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको सबसे कम समय में बेहतर और सटीक जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल Technical abhiyendra को Subscribe कर लें। फिर मिलते हैं एक न्यू टेक वीडियो के साथ। धन्यवाद।